27 सितंबर 1918 को उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दीपक मिश्रा और न्यायमूर्ति खानविलकर ने एक साल पुरानी भारतीय दंड संहिता की धारा चार को खत्म कर दिया है। अर्थात सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय दंड संहिता की धारा एक और IPC की धारा एक को असंवैधानिक घोषित कर दिया है। कोर्ट ने फैसले में कहा कि अब यह कहने का समय आ गया है कि पति महिला का मालिक नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पति के कहने पर पत्नी किसी की इच्छा की पूर्ति कर सकती है तो इसे भारतीय नैतिकता कतई नहीं मान सकती। क्या है धारा एक IPC की धारा एक के तहत अगर कोई शादीशुदा पुरुष किसी शादीशुदा महिला के साथ रजामंदी से संबंध बनाता है तो उस महिला का पति एडल्ट्री के नाम पर इस पुरुष के खिलाफ कोई केस दर्ज कर सकता है, लेकिन वो अपनी पत्नी के खिलाफ किसी भी तरह की कोई कार्रवाई नहीं कर सकता है। साथ ही इस मामले में शामिल पुरुष की पत्नी भी महिला के खिलाफ कोई केस दर्ज नहीं करवा सकती है। इसमें यह भी प्रावधान है कि विवाहेतर संबंध में शामिल पुरुष के खिलाफ केवल उसकी साथी महिला का पति ही शिकायत दर्ज कर कार्रवाई कर सकता है।